नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Super English class चैनल में। आज का हमारा टॉपिक है Past Indefinite Tense के negative सेंटेंस को कैसे बनाते हैं। इस टेंस का प्रयोग किसी पास्ट के एक्शन या फिर इंसिडेंट्स को डिस्क्राइब करने के लिए किया जाता है। इस video में हमने negative पार्ट को कवर किया है, जिसमें हमने टोटल तेरह सेंटेंस को सॉल्व करवाया है। साथ ही इसका स्ट्रक्चर हमने बताया है। इस टेंस का स्ट्रक्चर बहुत ही सिंपल है, जो कि इस प्रकार है। इसमें हमें सबसे पहले शुरुआत में सब्जेक्ट लिखना है, फिर उसके बाद हेल्पिंग वर्ब जो लगेगी वो डिड, बीच में नहीं है तो नॉट लगाएंगे, फिर उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे, फिर ऑब्जेक्ट लिखेंगे। अगर सेंटेंस के अंदर रेस्ट पार्ट है तो वो लास्ट में लिख लेंगे, फिर फुल स्टॉप लगाएंगे। तो इस स्ट्रक्चर को फॉलो करेंगे सभी सेंटेंस को बनाते हुए। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पहला सेंटेंस हमने लिखा है, दादाजी ने पौधों को पानी नहीं दिया। तो इसको कंप्लीट करने के लिए सब्जेक्ट देखिए दादाजी है, तो यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे दादाजी की स्पेलिंग। तो यहाँ पर ग्रैंडफादर हो जाएगा, जी आर ए एन डी और father F A T H E R. ये हमने सब्जेक्ट लिख लिया। अब देखिए इसमें did not लगेगा, हेल्पिंग वर्ब हमने did not बताया था, ये स्ट्रक्चर से मिल जाएगा did not. अब पानी देना, तो यहाँ पर गिव मीन्स देना होता है, तो लिख दिया गिव। और पौधों को है गिव वाटर, पौधों को, तो यहाँ पर टू द प्लांट लिखेंगे, P L A N T S, plants means पौधों को। कंप्लीट। सेकेंड एग्जाम्पल है, उसने अपना कमरा नहीं सजाया। तो इसमें ही लिखेंगे, ही मीन्स वह होता है, या फिर उसने, did not हमने स्ट्रक्चर से उठा लिया, did not. अब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे, सजाना की डेकोरेट होती है, तो यहाँ पर डेकोरेट हो जाएगी, आर ए टी, डेकोरेट हो गया। और अपना कमरा है तो his room, his room. Complete. Second वाला दूसरा है, तुमने अपने अभिभावकों से बात नहीं की। तुमने की यहाँ पर यू लिखेंगे, तो यू है सब्जेक्ट, यहाँ पर did not, ये स्ट्रक्चर से आता है did not. अब बात करना की टॉक होती है, तो यहाँ पर टॉक लिखेंगे, टॉक टू योर पेरेंट्स। जब सब्जेक्ट यू होगा तो यहाँ पर अपना की योर पेरेंट्स हो जाएगी, P A R E N T S. Complete. Next है चौथा एग्जाम्पल, मैंने अपना दिन घर में नहीं बिताया। तो मैंने की आई लिखेंगे और did not, ये did not सभी में लगेगा, negative सेंटेंस होंगे। डिड नॉट स्पेंड मीन्स बिताना या फिर खर्च करना होता है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई स्पेंड माई और डे अब यहाँ पर लिखा है घर में, तो एट होम हो जाएगा, एट होम। तो चौथा कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट है फिफ्थ वाला, मेरे पिताजी कल ऑफिस नहीं गए। तो मेरे पिताजी की यहाँ पर लिखेंगे my father, तो ये सब्जेक्ट हो गया my father. अब यहाँ पर did not, ये स्ट्रक्चर से लिखेंगे did not गए, तो यहाँ पर गो हो जाएगा to office, O double F I C E office. और कल है तो यहाँ पर बीता हुआ कल होगा तो ये यस्टरडे लिखेंगे, तो Y S T E R D A Y, yesterday means बीता हुआ कल। सिक्स वाला एग्जाम्पल है रोहन परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हुआ। तो यहाँ पर सब्जेक्ट तो है शुरुआत में रोहन, तो रोहन के लिख लिया। अब did not सभी में लगता है तो इसमें भी लगाएंगे did not. Pass means उत्तीर्ण करना, तो यहाँ पर पास एग्जाम, तो pass the examination, E X A M और emination M I N A T I O N, examination. तो इस तरह से कंप्लीट हो जाएंगे सिक्स सेंटेंस। अब देखते हैं अगले सेंटेंस नेक्स्ट पेज पे। तो यहाँ पर सातवां जो एग्जाम्पल लिखा है उसे देखते हैं। रोहन के पिता ने उसे रुपए नहीं दिए। तो रोहन के पिता इतना हो गया सब्जेक्ट, तो R O H A N Rohan, apostrophe S लगाएंगे तो इसका मतलब रोहन के, और फादर लिखेंगे तो हो जाएगा रोहन के पिता। तो इतना सब्जेक्ट लिखा। अब did not तो सभी में लगता है तो did not जोड़ देंगे। अब देना की गिव होता है तो यहाँ पर गिव, और उसे की हिम, गिव हिम रुपए, तो इसमें मनी हो जाए, गिव हिम मनी, तो M O N A Y money. तो इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट है आठवां सेंटेंस, उसने अपनी कार तेज नहीं दौड़ाई। उसने के ही लिखेंगे, ये है सब्जेक्ट, he did not सभी में लगता है तो ये लिख लेंगे did not. और दौड़ाई मतलब तेज दौड़ाई तो इस स्पीड अप करेंगे, S P double E D speed up, speed up his car, his car complete. अगला है मैंने तुम्हें पत्र नहीं लिखा। मैंने कि यहाँ पर आई लिखेंगे, did not जोड़ देते हैं, did not लिखना कि write, W R I T write, a letter L E double T और ई आर कंप्लीट। दसवां है एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा उसने मुझे अपनी पुस्तक नहीं दी। तो उसने के यहाँ पर ही लिखेंगे, ही did not, अब गिव लिखेंगे, गिव मीन्स देना, गिव मी अपनी पुस्तक, तो हिज बुक, ही यहाँ पर सब्जेक्ट है तो अपनी की हिज लिखेंगे और बुक। तो इस तरह से दस कंप्लीट हुए। नेक्स्ट एग्जाम्पल है मास्टर जी ने छात्रों को सजा नहीं दी। तो इसको कंप्लीट करने के लिए सबसे पहले मास्टर जी की लिखेंगे टीचर, तो यहाँ पर टीचर हो जाएगा टी ई, वो दा लिखते हैं फिर teacher, T E S C H E R teacher, did not, did not सजा की होती है पनिशमेंट, तो यहाँ पर पनिश हो जाएगा P U N I E S H punish. और छात्रों को है तो to the students, S T U D E N T S students हो जाएगा। बारहवां है बच्चों ने बगीचे से आम नहीं तोड़े, बच्चों की होती है चिल्ड्रन, तो यहाँ पर द चिल्ड्रन ये सब्जेक्ट हमने लिखा C H I L D R E N children, did not सभी में लगता है, negative है पास्ट इंडेफिनिट का तो सभी में जोड़ेंगे। और तोड़ना की प्लक होता है P L U C K pluck, और the mango M A N और जी ओ मैंगो, बगीचे से है तो from the garden, from the garden G A R D E N complete. Last है यहाँ पर एग्जाम्पल, किसानों ने अपनी फसल नहीं काटी, तो इसको कंप्लीट करने के लिए किसानों के लिखेंगे the farmer, F A R M E R S लगाएंगे फार्मर्स, मतलब किसान ज़्यादा हैं। डिड नॉट सभी में लगता है, डिड नॉट लगा देंगे। और फसल नहीं काटी, हार्वेस्ट मीन्स काटना यहाँ पर हो गया, ये हार्वेस्ट क्रॉप हो जाएगा, ये लिखते हैं हार्वेस्ट, पहले लिखते हैं H A R B E S T harvest their crops, their means मतलब अपनी होता है, their crop C R O P E S complete. तो इस तरह से हमने टोटल तेरह सेंटेंस को ट्रांसलेट करवा दिया। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आप लोगों को Past Indefinite Tense का ये negative सेंटेंस समझ आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर भी कीजिएगा। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.